नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश में हुई HP TGT non medical की परीक्षा के बारे में और इसमें जो भी प्रश्न पूछे गए थे उनके आंसर सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और हमारे पास ये सी सीरीज़ का पेपर है, इसमें हम जो एच पी जी के और दूसरा आपका रीजनिंग, इंग्लिश और हिंदी के कुछ एक प्रश्न आए थे उनको हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं प्रश्न संख्या पचास से। पहला प्रश्न है, देखिए, शिक्षाविद जिसने अधिगम में पांच औपचारिक सोपानों का विचार प्रस्तुत किया था, तो ये थे हर्बर्ट। नेक्स्ट देखिए, शिक्षक शिक्षक का कौन सा गुण उसके विद्यार्थियों द्वारा सर्वाधिक पसंद किया जाता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर डी, उसका निष्पक्ष रवैया। ऑर्थोपेडिकल बाधित बालकों में यह होने की संभावना है, तो इसमें होते हैं देखिए डिस्थेमिया। ठीक है, नेक्स्ट है, किस मनोवैज्ञानिक द्वारा बुद्धिलब्धि की संकल्पना प्रस्तावित की गई थी? तो ये की गई थी विलियम स्टर्न के द्वारा, विकल्प नंबर डी उन्नीस सौ बारह में। ठीक है, माध्यमिक शिक्षा आयोग उन्नीस सौ बावन तिरपन ने किस शिक्षा पद्धति की अनुशंसा की थी? विकल्प नंबर ए है देखिए टेन प्लस टू प्लस थ्री योजना। नेक्स्ट है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी ऊना। छप्पन है, कौन सा जल विद्युत कौन सा जिला मुख्यालय हिमाचल प्रदेश में सबसे निम्न तुंगता पर स्थित है? तो ये है आपका विकल्प नंबर सी। हालांकि दोस्तों मैं श्योर नहीं हूँ, बिलासपुर भी हो सकता है। अगर आपको सही उत्तर इसका मालूम है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगला प्रश्न है देखिए, इंद्रासन पर्वत श्रृंखला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो देखिए इंद्रासन जो है वो है आपका विकल्प नंबर ए लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट है देखिए, लालूनी जोत हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो लालूनी जो जोत है ये भी किस में है? लाहौल स्पीति में ही है। कालिका कुंड पानी का सोता हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये है आपका जिला चंबा। किस वर्ष गुरु गोविंद सिंह ने मंडी की यात्रा की थी? विकल्प नंबर ए 1685 में। नेक्स्ट देखिए, बिलासपुर में कौन सा आंदोलन हुआ था? तो इनमें से जो आंदोलन बिलासपुर में हुआ था वो था जुग्गा आंदोलन। ठीक है, नालागढ़ का पुराना नाम क्या था? हुंडूर था, विकल्प में नहीं है तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। किसने उन्नीस सौ पैंसठ में मास्टर क्राफ्ट्समैन राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त किया था? तो ये थी महेशी देवी, विकल्प नंबर सी। नेक्स्ट है देखिए चौंसठ प्रश्न है, डिक्की डोलमा हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित हैं? तो ये है देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी कुल्लू। कौन हिमाचल प्रदेश का प्रथम न्यायिक आयुक्त था? जुडिशियल कमिश्नर, ये थे जे एन बनर्जी, विकल्प नंबर डी। मंडी जिले में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों की कुल संख्या, तो इनमें से कोई नहीं होगा, विकल्प नंबर डी इसका क्या है? सही उत्तर होगा। राज्य कृषि प्रबंधन विस्तार प्रशिक्षण संस्थान हिमाचल प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो देखिए सड़सठ का विकल्प नंबर सी मशोबरा सही होगा। कोल बांध जल विद्युत परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर है ये आपका सतलुज, विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। उनसठ है देखिए, बुरहा नृत्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में किया जाता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर ए सिरमौर।
ये सेवेंटी प्रश्न है देखिए, इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो था विकल्प नंबर बी चार। ठीक है, अगली सेवेंटी वन का उत्तर है देखिए कि ऐसे कितने आठ हैं जिनके पहले पाँच है किंतु बाद में तीन नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर था विकल्प नंबर ए दो। नेक्स्ट है, एक क्लास में पैंतालीस छात्र हैं, इनमें से पास हुए छात्रों में अनमोल ने ऊपर से ग्यारहवां और नीचे से पंद्रहवां स्थान प्राप्त किया है, कितने छात्र फेल हुए हैं? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा आपका विकल्प नंबर बी, इसका क्या होगा सही उत्तर होगा सेवेंटी टू का देखिए अठारह। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, अनिल आनंद से भारी है किंतु लालू जितना नहीं है, आनंद विजय से भारी है, रमन अनिल से भारी है किंतु श्याम से हल्का है, कौन सबसे हल्का है? तो इसका जो सही उत्तर था देखिए विकल्प नंबर ए विजय। नेक्स्ट है देखिए, श्रृंखला को पूरा करने को कहा गया था, तो इसमें जो सही आना था देखिए वो था आपका विकल्प number D L Y L. Next है देखिए, कौन सी स्पेस एजेंसी मई 2020 में प्रथम बार अंतरिक्ष यात्रियों को अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन में भेजने के लिए स्थापित की है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर ए और सी में थोड़ा सा कंफ्यूजन है दोस्तों, मुझे लगता है कि सी इसका क्या होना चाहिए था, करेक्ट आंसर होना चाहिए था। नेक्स्ट है देखिए, निम्नलिखित में से किस तकनीकी फर्म ने हाल ही में N A S S C O M foundation के साथ इन्वेस्ट फॉर एक्सेसिबल इंडिया अभियान शुरू किया है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर सी माइक्रोसॉफ्ट। हाल ही में किस देश ने विश्व के शहरों के शिखर सम्मेलन की यजमानी की? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी सिंगापुर। भारत के किस भूतपूर्व मुख्य न्यायाधीश को हाल ही में राज्यसभा के लिए मनोनीत किया गया है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी रंजन गोगोई। 79 है देखिए, हाल ही में दिवंगत पाटिल क्षेत्र से संबंधित हैं, तो ये है देखिए विकल्प नंबर बी पत्रकारिता से। अस्सी का क्या होगा, सेवेंटी नाइन का देखिए क्या होगा, बी होगा पत्रकारिता। अस्सी है देखिए, दस राजा लड़ाई किस नदी के तट पर लड़ी गई थी? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर ए रावी। प्रथम बौद्ध संगीत का संरक्षण किस शासक ने किया था? तो इसका सही उत्तर है अजातशत्रु। नेक्स्ट है, इब्न बतूता एक सुप्रसिद्ध यात्री किस देश के थे? तो ये थे मोरक्को के। विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। चौसा की लड़ाई किन के बीच लड़ी गई? तो ये शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में लड़ी गई थी। किसने आत्मीय सभा का प्रारंभ किया? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए राजा राम मोहन राय। नेक्स्ट है देखिए, नॉर्वेस्टर किस देश की स्थानीय पवन है? तो ये है विकल्प नंबर डी न्यूजीलैंड। नेक्स्ट देखिए, कौन सा सबसे गहरा महासागर है? प्रशांत महासागर। और ये प्रश्न बहुत इससे पहले भी किसी परीक्षा में पूछा गया था। नेक्स्ट देखिए, डायमंड का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो यह है रशिया। नेक्स्ट देखिए, भारत किस देश के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है? तो ये है बांग्लादेश। अगला है देखिए, कौन सी भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है? आरावली पर्वत श्रृंखला। ठीक है, विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या नब्बे है देखिए, दिगबोई ऑयल रिफाइनरी किस राज्य में स्थित है? तो यह है असम में, विकल्प नंबर डी।
भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची नगरपालिकाओं से संबंधित है? तो यह बारहवीं अनुसूची और विकल्प में कहीं पर भी नहीं है, तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा, इनमें से कोई नहीं। परमादेश याचिका का अर्थ क्या है? तो यह देखिए we command, विकल्प नंबर डी मतलब हम आदेश, ठीक है, तो बी इसका क्या है, सही उत्तर है। 93 है देखिए, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन है? तो यह होता है आपका उपराष्ट्रपति, विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट देखिए 94, गुड्स एंड सर्विस टैक्स मतलब जीएसटी कब लागू हुआ? तो ये हुआ था देखिए विकल्प नंबर आपका ए इसका क्या होगा, सही होगा, जुलाई एक दो हज़ार सत्रह। यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा विकल्प नंबर बी 1963 में। निम्नलिखित में से किसके द्वारा पोलियो होता है? ये होता है आपका विषाणु के द्वारा। एंटोनिम ऑफ स्कम, तो इसका होगा आपका रेजिस्ट, विकल्प नंबर बी। और 98 का देखिए, hearing of his mother's illness he at once started for Kanpur, ठीक है। नेक्स्ट देखिए 99, हॉनेस्ट नेस्ट इज, तो विकल्प नंबर बी इसका होगा एन अनप्लीजेंट सिचुएशन, ठीक है, बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है आया था, है ना, तो इसका जो सही उत्तर होना था विकल्प नंबर बी, हंड्रेड का क्या था, बी था। नेक्स्ट है 101 तिरस्कार का संधि विच्छेद, तो इसमें थी आपकी विसर्ग संधि, तिरह जमा कार, विकल्प नंबर सी इसका क्या था, सही उत्तर था। देवासुर में समास है, तो इसमें आपका जो समास आना था देखिए विकल्प नंबर डी द्वंद्व, क्योंकि देवता और असुर तो विच्छेद करने पर और मिल रहा था, तो इसलिए इसमें क्या था, द्वंद्व समास था। चीता का पर्यायवाची शब्द जो है देखिए वो चित्रक है, जबकि अस्थि नस्ति में पढ़ना मुहावरे का अर्थ होता है आपका विपरीत दशा में पढ़ना, विकल्प नंबर डी। तो ये थे दोस्तों पूरे के पूरे जो प्रश्न 50 से लेकर के 104 तक। तो फिलहाल अभी की वीडियो के लिए इतना ही, जल्द ही हाजिर होंगे, तब तक के लिए शुक्रिया, जय।